नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। रविवार के इस खास बातचीत में आपका स्वागत। आज बात होगी अभी हाल में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव में उस राज्य की जहां पर सत्ता परिवर्तन हुआ, Congress पार्टी को बड़ी जीत हासिल हुई। हम अक्सर अपनी तमाम चर्चाओं और मीडिया रिपोर्ट्स में आधी आबादी की बात सुनते रहते हैं। कई बार इसकी खूब बात होती है, महिला आरक्षण को लेकर के तमाम तरीके के वादे होते हैं, तमाम तरीके की बातें होती हैं, महिलाओं के सशक्तिकरण, महिलाओं की दशा, महिलाओं की शिक्षा से लेकर के और तमाम बुनियादी जो उनके अधिकार और सुविधाएं हैं उनको लेकर के तमाम राजनीतिक दल अलग-अलग बात करते हैं। Congress पार्टी ने अभी जब उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव हुए थे तो वहां पर महिलाओं के लिए पचास प्रतिशत सीटें आरक्षित कर रखी थी। तो इस तरीके की तमाम चीज़ें हम महिलाओं के लिए पढ़ते रहते हैं। पर आज हम बताएंगे आपको इस चुनाव के परिणामों के जरिए उस आधी आबादी का सच। उस आधी आबादी का सच क्या है? वहां अभी हिमाचल प्रदेश, गुजरात दो जगह चुनाव अभी संपन्न हुए हैं। हम पहले बात हिमाचल प्रदेश की कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश में जब हम स्थितियों पर नज़र डालेंगे, अभी हम उसके आंकड़े भी आपको बताएंगे कि आखिर हम इस आधी आबादी के सच में क्या आंकड़े दिखाने जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में जो चुनाव हुआ है उसमें इस बार विधानसभा में एकमात्र महिला चेहरा रहेगा। एक केवल विधायक, अड़सठ विधानसभा सीटें जिस राज्य में हो वहां पर महिला विधायकों की संख्या केवल एक रहेगी। यानी महिलाओं की जो प्रतिनिधित्व करने वाली बात होगी तो महिलाओं का प्रतिनिधित्व विधानसभा के अंदर, हिमाचल विधानसभा के अंदर केवल एक विधायक करेंगी। ये विधायक है Reena Kashyap, भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ी थी Pachhad की विधानसभा सीट से। इसके पहले वो उपचुनाव लड़कर के विधायक रही थी और अपनी सीट को बचाने में कामयाब रही। इसके अलावा जो बाकी उम्मीदवार थे सारे के सारे उम्मीदवारों को हार का सामना करना पड़ा है। सभी महिला उम्मीदवार अपना चुनाव हार गईं। यहां तक कि वो दिग्गज नेता भी, वो दिग्गज महिला नेता जो हैं वो भी चुनाव हारे जो चार बार छह बार की विधायक रहीं। ऐसे में कई सारे सवाल भी उठेंगे। खैर, इन सवालों की बात बाद में होगी, पहले नजर डालते हैं हम जरा ये आंकड़ों के हिसाब से चीजों को समझते चलें। हिमाचल प्रदेश में कुल बारह जिले हैं। इन बारह जिलों में विधानसभा की अड़सठ सीटें हैं। हिमाचल प्रदेश की जो जनसंख्या है वो पचहत्तर लाख से ऊपर है। जो साल दो हज़ार बाईस की अनुमानित जनसंख्या है वो करीब पचहत्तर लाख तीन हजार दस के आसपास है। इसमें पुरुषों की बात की जाए तो पुरुष करीब अड़तीस लाख चार हजार सात सौ बहत्तर हैं। वहीं जो महिलाएं हैं वो छत्तीस लाख अंठानबे हजार दो सौ अड़तीस ये उनकी संख्या है।
अब बात करते हैं इसमें वोटर्स की। जो हिमाचल प्रदेश विधानसभा के चुनाव हुए, इसमें जो रजिस्टर्ड वोटर थे इनकी संख्या पचपन लाख बानबे हजार आठ सौ अट्ठाईस थी, जिसमें जो पुरुष वोटर हैं उनकी संख्या अट्ठाईस लाख चौवन हजार नौ सौ पैंतालीस, महिला वोटर्स की संख्या सत्ताईस लाख सैंतीस हजार आठ सौ पैंतालीस, अड़तीस थर्ड जेंडर के वोटर्स। अब ये हो गई वहां की संख्या और वोटर्स की बात। अब हम लौटते हैं राजनीतिक दलों की स्थिति में। राजनीतिक दलों में जब हम बात करेंगे तो हिमाचल की विधानसभा चुनाव में इस बार कुल 412 उम्मीदवार मैदान में थे, जिसमें से 388 उम्मीदवार जो है वो पुरुष थे और 24 उम्मीदवार महिला थी। राजनीतिक दलों में 6 महिला उम्मीदवारों को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया था, आम आदमी पार्टी ने 5 महिला उम्मीदवार उतारे थे और Congress पार्टी ने 3 महिला उम्मीदवारों को चुनाव में अपना प्रत्याशी बनाया था। चुनाव मैदान, चुनाव के मैदान में जंग लड़ने के लिए उन पर भरोसा दिखाया था। यानी इसके अलावा तमाम और महिलाओं ने प्रतिभाग किया इस चुनाव में। 24 महिला उम्मीदवार इस बार के हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में अपना अप, जो है वो भाग्य आजमा रही थी। अब इसमें जीत मिली केवल एक को। वहां पर अभी जो जब चुनाव के परिणाम आए तो उसमें इस बार हिमाचल प्रदेश में 75% से ज़्यादा मतदान हुआ था। हालांकि हिमाचल प्रदेश में हमेशा से ज़्यादा चुनाव होता है। 2017 में भी 75 से ज़्यादा वोटिंग हुई थी। 2012 में जब वोटिंग हुई थी तो उस समय पे करीब तिहत्तर फीसदी वोटिंग हुई थी। तो हिमाचल में वोटिंग खूब ज़्यादा होती है। Jairam Thakur भारतीय जनता पार्टी के चेहरे थे। इसके अलावा Congress का जो चेहरा थी वो Pratibha singh थी। Pratibha singh जो वीरभद्र सिंह की पत्नी हैं, मंडी से वो वर्तमान समय में सांसद हैं। तो महिला चेहरा Congress का रहा। ऐसे में महिला चेहरा होने के बावजूद भी Congress का महिलाओं को लेकर के जो उम्मीदवारी को लेकर के देखा जाए तो जो परसेंटेज है या जो संख्या है वो बहुत कम थी। केवल 3 महिला उम्मीदवार 68 विधानसभा सीटों में Congress ने उतारे थे। 2017 की हम बात करें तो 4 महिला विधायक चुन करके सदन में पहुंची थी। 2022 में एकमात्र महिला विधायक चुन करके सदन में गई हैं, जिनके बारे में हमने आपको पहले बताया। वो Congress की उम्मीदवार हैं जो Dayal Pyari, उनको हरा करके वो अपनी सीट पर जीती हैं। उस सीट पर भारतीय जनता पार्टी को 21,215 वोट हासिल हुए, तो Congress पार्टी के उम्मीदवार को 17,358 वोट मिले थे। अड़तीस सौ सत्तावन वोटों से Reena Kashyap ने दयाल को हराया है। वोट पर, परसेंटेज की बात करें तो इस सीट पर भारतीय जनता पार्टी के हिस्से में चौंतीस दशमलव पाँच दो फीसदी वोट गए, वहीं Congress के हिस्से में अट्ठाईस दशमलव दो पाँच फीसदी वोट आए हैं। ये बात हो गई उम्मीदवार, टिकट और जो कुल वोटर्स थे और उनकी बात।
जो दिग्गज महिला नेता थीं, जो पहले मंत्री भी रहे, उन सब में, उन सबको में से भी कुछ चेहरे ऐसे रहे जो अपना सीट बचा नहीं पाए। छह दिग्गजों में चार बड़े नाम जो पिछली बार किससे जुड़े हुए थे। कांगड़ा जिले के शाहपुर सीट से सरवीन चौधरी, जो अभी वर्तमान समय में सरकार में मंत्री थीं, वो अपनी सीट हार गई, चार बार विधायक रह चुकी हैं वो। इसके बाद इसके अलावा आशा कुमारी जो Congress की नेता हैं, छह बार की विधायक रहीं, उन वो अपनी सीट बचा पाने में नाकाम रहीं। रीता धीमान जो भारतीय जनता पार्टी से थी, वो हार गई चुनाव। चंपा ठाकुर बड़ा नाम था Congress से, उनको भी चुनाव में हार का सामना करना पड़ा है। अब ये हम उस राज्य की बात कर रहे हैं जिस राज्य में 50 फीसदी संख्या जो है वो महिला वोटर्स की है, यानी हर दूसरा हर दूसरी जो वोटर है वो महिला है, हर दूसरा वो व्यक्ति जो वोट डालने जा रहा है वो महिला है। इसके बावजूद भी महिला जो उम्मीदवार थी उनका ये हश्र है, उनकी ये जीत है, उनकी ये संख्या है, उनका ये प्रतिनिधित्व है विधानसभा में। कुछ निर्वाचन क्षेत्र ऐसे रहे जिनमें महिलाओं की वोटिंग टर्नआउट पुरुषों पुरुष वोटर्स की अपेक्षा ज़्यादा हुए। जयसिंहपुर में ज़्यादा वोट पड़ा महिलाओं का, भोरंज में ज़्यादा वोट पड़ा महिलाओं का, जुब्बल कोटखाई में ज़्यादा वोट पड़ा महिलाओं का। यहाँ पर महिला वोटर्स का टर्नआउट ज़्यादा रहा, पुरुषों की अपेक्षा महिलाएं ज़्यादा निकली और इन सबके बावजूद भी इन सीटों पर हार का सामना करना पड़ा महिलाओं को। बयालीस सीटें ऐसी थीं जहां पर बहुत मार्जिनल अंतर रहे या महिलाओं के जो वोट थे वो पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा पड़े, इसके बावजूद भी महिलाओं को हार का सामना करना पड़ा। उन्नीस ऐसे निर्वाचन क्षेत्र है जहां पर अंतर बहुत कम था। ये ये जो है वो आंकड़े थे जहां पर पुरुष और महिला मतदाताओं की संख्या जो वोटिंग टर्नआउट जो हुई उसमें मामूली अंतर रहे। कई जगह पर महिलाओं के वोटिंग खूब ज़्यादा हुई और इसके बावजूद भी उस जगह पर उम्मीदवार जो है वो पुरुष जीता। महिलाओं की जो 24 महिलाएं थी उसमें से प्रतिनिधित्व का अधिकार केवल महिलाओं ने एक को दिया उस राज्य में जहां पर 50 प्रतिशत वोटर महिलाएं हैं। अब इस जहां पर Congress पार्टी का चेहरा महिला महिला रही, उस जगह पर Congress ने महिलाओं को कम टिकट दिया। उत्तर प्रदेश में जहां पर Congress की जमीन नहीं थी वहां पर वो महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा संख्या में टिकट देने का वादा कर रही थी। वही Congress हिमाचल में जाती है तो वहां पर महिलाओं को वो उम्मीदवार नहीं बनाते हैं। इसको लेकर के कई तरीके के सवाल मीडिया में उठे। दूसरी ओर आधी आबादी महिला सशक्तिकरण की बात करने वाली भारतीय जनता पार्टी, उनकी अड़सठ सीटों में से मात्र छह महिला विधायक उन्होंने उतारे। आम आदमी पार्टी खैर वहां पहली बार चुनाव लड़ रही थी और उनकी संख्या बहुत कम थी। वोटिंग परसेंटेज के हिसाब से भी देखें तो उनको एक फीसदी के आसपास वोट मिला है। वहीं चुनाव नतीजों की बात करें, Congress के हिस्से में 40 सीटें गई, भारतीय जनता पार्टी के हिस्से में 25 सीटें गई। Congress ने 19 सीटें गेन की, भाजपा ने 19 सीटें लूज की, निर्दलीय के खाते में तीन सीटें गई हैं।
इन सबके अगर हम बड़े परिप्रेक्ष्य में इन सबकी जब बात करें तो चाहे वो राजनीतिक दल भारत में कोई भी हो, सभी महिलाओं के अधिकार को मजबूती से बोलते हैं, मतलब महिलाओं के अधिकार की बात खूब मजबूती और जोर शोर से उठाते हैं। पर अक्सर जब चुनाव होते हैं तो चुनाव में ये देखने को मिल जाता है कि किस तरीके से महिला उम्मीदवारों की अनदेखी की जाती है। जब हम उस संख्या पर नजर डालते हैं, हिस्सेदारी पर नजर डालते हैं, तो फिर वास्तविक चेहरा उन राजनीतिक दलों का दिखाई देता है जो महिला सशक्तिकरण और महिलाओं को मजबूत करने की बात करते हैं, तमाम मंचों से महिलाओं को जो है अधिकार देने की बात करते हैं, तमाम योजनाएं जो महिलाओं को लेकर के टारगेट किया जाता है। इन सब के बावजूद भी जब टिकट देने की बारी आती है तो महिलाएं उन्हीं राजनीतिक दलों की सूची में हाशिए पर खड़ी दिखाई देती हैं। ऐसे में तमाम हम जब भी, भी किसी भी चुनाव को देख लेते हैं तो उनके जो राजनीतिक दलों के घोषणा पत्र होते हैं उनमें महिलाओं को प्राथमिकता मिलती है। महिलाओं के लिए तमाम तरीके की अलग घोषणाएं होती हैं, अलग से स्कीमें जारी की जाती हैं। कहीं गैस सिलेंडर को लेकर के टारगेट किया जाता है, कहीं उन्हें पेंशन देने की बात हो जाती है, तो कहीं पर उन्हें भत्ता देने की बात हो जाती है, कहीं फ्री बस यात्रा की बात होती है, तो कहीं उनको फ्री स्कूटी देने की बात होती है। इतनी सारी सुविधाएं देना ठीक है, पर टिकट देते समय राजनीतिक दलों का ये नजरिया कैसे बदल जाता है, ये एक बड़ा सवाल है। और ये जो सवाल है वो केवल किसी एक दल से नहीं है, ये सारे राजनीतिक दलों का यही हाल है। राजनीतिक दल किसी भी राज्य में हो, किसी भी कोई भी दल हो, कोई भी नेता हो, बातें चाहे जितनी बड़ी करता हो, योजनाएं महिलाओं को टारगेट करके चाहे जितनी बनती हो, पर उम्मीदवारी उनकी हमेशा से एक सवाल रही है। और हिमाचल जैसे राज्य में जहां पर 50% वोटर जो हैं वो महिला हैं, उसके बावजूद भी महिलाओं में का प्रतिनिधित्व करने के लिए केवल एक महिला विधायक का चुन करके सदन में जाना अपने आप जो है वो हिमाचल पर बड़ा सवाल खड़ा करता है और साथ ही साथ सवाल कर, खड़ा करता है हिमाचल प्रदेश की उन महिला वोटर्स पर जिन्होंने इतने भारी संख्या बल संख्या के साथ वहां पर वोटिंग की, मतदान किया। ये ठीक है कि वहां पर मतदान ज़्यादा होता है, अच्छी चीज़ है, राष्ट्र मतदान जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को करना भी चाहिए, पर महिलाओं का प्रतिनिधित्व अगर महिलाओं का ही समर्थन नहीं होगा महिलाओं को, तो ऐसे में महिलाओं के हिस्सेदारी की बात मजबूत कैसे होगी, ये एक बड़ा सवाल है। और इस सवाल पर न केवल राजनीतिक दलों बल्कि समाज और हम आप यानी आम आदमी को भी करना होगा। बने रहिए हमारे साथ, धन्यवाद।